नमस्कार, मैं अंशिका गुप्ता। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आखिरकार शादी का सर्टिफिकेट क्यों जरूरी होता है। शादी का सर्टिफिकेट एक legal certificate है जो आपकी शादी को वैधानिक बनाता है। ये सभी धर्म की शादियों के लिए जरूरी है। इसके लिए married couple को रजिस्ट्रार के सामने अपनी शादी के कुछ Proof और Witness submit करने होते हैं और रजिस्ट्रार शादी का सर्टिफिकेट बनाकर सौंपता है। चूंकि ये एक legal certificate है, ऐसे में किसी भी सरकारी व्यवस्था का लाभ लेने के लिए आपके पास अपनी शादी का सर्टिफिकेट होना बेहद जरूरी है। आइए जानते हैं शादी का सर्टिफिकेट कहां-कहां काम आता है। शादी के बाद अगर आप ज्वाइंट बैंक अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो marriage certificate लगाना होगा। passport के लिए apply करते समय भी शादी के legal certificate की जरूरत पड़ेगी। अगर आप शादी के बाद बीमा कराना चाहते हैं तो अपना marriage certificate लगाना जरूरी होगा। अगर couple travel वीजा या किसी देश में परमानेंट रेजिडेंस के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो marriage certificate लगाना होगा। अगर महिला शादी के बाद सरनेम नहीं बदलना चाहती तो ऐसे में marriage certificate के बगैर सरकारी सुविधाओं का लाभ नहीं मिलेगा। शादी के बाद किसी नेशनल बैंक से लोन लेने के लिए शादी का सर्टिफिकेट बेहद जरूरी होता है। किसी भी तरह के कानूनी मामले में marriage certificate जरूरी होगा। जैसे अगर कपल में से कोई एक शादी के बाद धोखा देकर भाग जाता है तो शिकायत दर्ज कराने के लिए शादी का सर्टिफिकेट काम आएगा। तलाक की अर्जी लगाने के लिए भी marriage certificate काम आएगा। सिंगल मदर या तलाकशुदा महिलाओं को नौकरी में रिजर्वेशन लेने के लिए तलाक का डॉक्यूमेंट दिखाना होता है। पर इसके बाद सबसे बड़ा सवाल है कि अपना marriage certificate कैसे बनवाएं। सबसे खास बात यह है कि कोरोना संकट के चलते शादी के रजिस्ट्रेशन की सुविधा अब ऑनलाइन कर दी गई है। Marriage certificate फॉर्म के साथ कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने होंगे, जिसमें कपल का आधार कार्ड, कपल का बर्थ सर्टिफिकेट, कपल के passport साइज फोटोग्राफ, आपके शादी के कार्ड का फोटोग्राफ, सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ कपल को रजिस्ट्रार के सामने उपस्थित होना होगा। जिन गांवों में इसकी सुविधा नहीं है वहां शादी के रजिस्ट्रेशन के लिए कपल ग्राम अधिकारी के ऑफिस में संपर्क करना होगा। साथ ही जाते जाते आपको ये भी बता दें कि सामान्य तौर पर कपल को शादी की 30 दिन के अंदर marriageregistration के लिए आवेदन करना होता है। हालांकि कपल एडिशनल फीस के साथ 5 साल तक marriageregistration के लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी शादी को 5 साल से ज्यादा का समय बीत चुका है तो marriageregistration की छूट संबंधित जिला रजिस्ट्रार ही दे सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही, शुक्रिया।